असलाम लेकुम स्टूरेंट्स वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल आज कहम इस वीडियो में एडियू 431 का टेस्स डिवेल्पमेंट एवेल्वेशन का लेक्शन नमबर 3 देखने हैं इससे पहले कि मैं नैस प्रोसीड करूँ अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नह आने वाले साइन्मेंट कोईजिस और शॉर्ट लेक्शर से रिलेटिड नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले जाएं लास्ट लेक्शर में हम लोगों ने 4 लेवल देखे थे और उसके बाद फिर हमने उसको एक्जामपल से भी समझा था कंपिटेंट्स स्टेंडर बेंचमा आज की स्टीम ने उसके थापशन एंखरे निए ऊपर है आज जो लोग है हम लोग टैक्सों वडिसकस करें गेया है कशलन कलम हम बूलूम टैक्स seulementतों है यह लिनिक अविश्य दिए टीन पनि में करेंगे सबसे हुआ हम लोग बूम टैक्स करेंगे कहते हैं ब्लूम टेक्सोनोमी क्या होती है ब्लूम टेक्सोनोम जो है वो 1956 में बेंजिमन ब्लूम ने इसको बनाया था टोटल इसकी जो है वो तीन टाइप होती है त्री डिफरेंट डुमें से उसने इसको बनाया Bloom Taxonomy को सबसे पहले इसकी Cognitive Domain है, Effective Domain है और Psycho-Motor Domain है अब जो सबसे पहली Domain है Cognitive Domain उसके अंदर 6 टाइपस आती है Knowledge, Comprehension, Application, Analysis, Synthesis, Evaluation अपने 1st semester में भी इसको पढ़ा हुआ होगा ये domains को ये वही है domains जो पिछले semester में हमने देखी थी उसके बाद इसमें Effective Domain है, जिसमें Receiving, Responding, Valuing, Organization, Characterization है Psycho-Motor Domain के अंदर भी 7 चीज़े हैं कौन-कौन सी Perception, Set, Guided Response, Mechanism, Complex, Covert, Response, Adoption और Organization, इसमें से MCQs एक आता होता है, बड़ा इंपोर्टन्ट और उसके बाद हमारे पास Solo Taxonomy है Solo Taxonomy के अंदर हमारे पास भी इसके Level आते हैं, इसके 5 Level है Pre-Structural, Unistructural, Multistructural, Relational Structures और Extended Abstract इनको भी बारी-बारी डिसकस करते हैं सबसे पहले हमारे पास Pre-Structural है कहता है, इसमें Unconnected Information होती है और इसमें Simple Question पूछे जाते हैं जिस तरह के What is Your Name? Okay, Answer में भी अक्सर लोग कहते हैं अगले बंदे से के What is Your Name? उसके बाद हमारे पास Unistructural है इसके अंदर Students जो हैं, वो किसी टॉपिक को समझते हैं और Response करते हैं उससे Relevant ही इसमें वो Identify करते हैं, Memorize करते हैं और Simple Procedures को Use करते हैं उसके बाद हमारे पास Multi-Structural है जिसमें Several Components यूज किये जाते हैं Understand करने के लिए इसमें Connections बनाए जाते हैं लेकिन इसके अंदर हम लोग Overall Significance नहीं दे रहे होते Components से ही हम लोग Classification करते हैं Describe करते हैं, List बनाते हैं Combine करते हैं Multi-Structural में उसके बाद हमारे पास Relational Structure है जिसके अंदर हम लोग Facts, Theory, Action और Purpose के Connections बनाते हैं इसके अंदर हम लोग जो हैं वो Apply करते हैं, Integrate करते हैं चीजों को Relate करते हैं काजिस Explain करते हैं, Compare करते हैं उसके बाद हमारे पास Standard Abstract है जिसके अंदर हम लोग Hypothetically Synthesize कर रहे होते हैं More Logical चीजों को जिसमें हम लोग Theory दे रहे हैं Generalize कर रहे हैं Hypothesize कर लहे हैं यह सारे हमारे पास Extended Abstract हैं यह जो सारे हैं वो Solo Taxonomy के थे अब थर्ड वारी हमारे पास Depth of Knowledge है Depth of Knowledge के अंदर हम लोग कहता है कि चार लेवल इसके देखना है एक स्किल यहां कॉंसेप्ट है स्ट्रेटिक थिंकिंग है और Extended थिंकिंग है इसको भी हम देख लेते हैं बारी बारी के यह क्या है कहता है जो सबसे पहले हमारे पास Depth of Knowledge है वो मियर करता है हमारे Knowledge की डिगरी को Assessment से लेके complex चीज़ों ताकि वो क्या aspect करता है और minimum curriculum क्या होता है इसमें सबसे पहले हम देखते हैं recall recall करते हैं हम लोग facts को information को यह procedure को यह subject matter होता है इसमें कुछ facts और properties देखी जाती है जिसमें list बनाना पड़ती है करते हैं recalling करते हैं reproducing करते हैं इसके अंदर जो example के हैं separate graph है relate करते हैं contrast करते हैं compare करते हैं skill यह concept के अंदर strategy thinking के अंदर हम लोग कहता है कि यह short term uses का होता है लेकिन यह higher order thinking है जिसमें हम लोग analyze और evaluate करते हैं इसमें हम formulate वगरा कर रहे होते हैं आर्गुमेंट्स देते हैं extended thinking के अंदर कहता है demand करते है extend use of higher order thinking process जिस तरह के synthesis करना reflection क्या है assessment adjustment क्या है इसमें synthesize करना design और reflection हम लोग देखते हैं अब loom taxonomies की जो थी उनको भी हम लोग discuss कर लेते हैं उनकी भी types को further कहते हैं तीन तरह की domain आपने देखी cognitive domain effective domain और psychomotor domain इसके अंदर हम लोग just cognitive domain को ही discuss करेंगे cognition जो है उसको हम लोग thinking से relate करते हैं और cognition domain के जो old हमार पास cognitive domain ना उसके six level है जिसमें knowledge comprehension application analysis synthesis or evaluation इनको हम discuss कर लेते हैं सबसे पहले knowledge हमार पास क्या है previously learned material है इसके अंदर हम लोग wide range of facts और procedures को call करते हैं उसमें principle देखते हैं questions वगरा define करते हैं comprehension के अंदर कहता है कि हम लोग meaning देखते हैं किसी भी material का उसको idea देखते हैं उसको explain करते हैं application के अंदर कहता है previously learned material जो होता है उसको new farm में new situation में हम लोग सीख रहे होते हैं कि हम उसको easily understand कर सके उसको elaborate कर सके analysis में यह देखते हैं synthesis के अंदर कहता है इसमें parts होते हैं हम रपास concept के उसको as a whole देखते हैं और इसमें हम लोग individual जो है वो pieces के उपर काम कर रहा होता है sorting करता है sampling question देखता है classification schemes को use करता है और उसके बाद हम रपास evaluation है यह judge करता है material को given purpose के लिए कि हमारा given purpose क्या है और जो हमने answer दिया है वो हमारे question को support करता है तो यह हमारे पास जो थी वो taxonomy थी जो कि आजकल हम use करते हैं और कुछ level थे जो के revise हुए है taxonomy के पहले taxonomy जो थी वो यह थी उसके भी कुछ steps थे जिसमें remembering, understanding, applying, analyzing, evaluating, creating यह पहले वाली taxonomy थी जो के use की गई थी इसको इसके steps को हम लोग थोड़ा सा review करते जाएं कि इसके steps में क्या बताया हुए सबसे पहले remembering है जिसमें हम लोग previously material को learn करते हैं topics को देखते हैं define करते हैं label, list, name वगयरा हम लोग देख रहे होते हैं understand के अंदर हम लोग different function उसके देखते हैं classify compare करते हैं applying के अंदर हम लोग problem को solve करते हैं new situation के अंदर अपने knowledge के मताब kingdom करते हैं समय choose करते हैं contrast करते हैं develop करते हैं identify करते हैं analyzes के अंदर हम लोग breaking करते हैं material को parts के अंदर इसमे note करना रियूह ईंक्राइकРЕ मचे है कहना object करना को है उल्यज़ेंग करते हम लोग घूज और होते हैं उनके standards को उसमें हम और डिस्प्रूफ करते हैं कि रियेटिंग के अंदर हम लोग elements को इकठा रखते हैं coherent functional फार्म के अंदर इसमें हम लोग बिल्ड चेंड चूज कंबाइन कंपाइल कंपोस कर रहे होते हैं अब इन्होंने यह थोड़ा सा डिफरेंस बता देया इस्टेबल के अंदर किस तरह से यह होती है taxonomies सबसे पहले solo taxonomies जो है उसके five level हमने देखे bloom taxonomies के यह level देखे जो दूसरी taxonomies के दूसरे level थे ना bloom taxonomies के वो जो थे वो पहले थे अब जो है यही यूज किये जाते हैं उसके बाद knowledge of depth of knowledge जो है उसके हमने four जो है वो levels देखे और इनको भी आगे discuss किया और उसके बाद फिर हम लोग उसके बाद चोटा सा टॉपिक है instructional objective क्या होते है learning outcome के कहता है इसमें अंदर हम लोग action लेते हैं अपने जो objectives होते हैं उनको learning outcome में देखते हैं इसमें products processing करते हैं कौन-कौन से sources हैं जहां से हम लोग list बना सकते हैं अपने objective की हम लोग professional standards से देख स सकते हैं यह बुक से देख सकता है encyclopedia से curriculum framework यह test manual से हम लोग सारी information इकटी कर सकते हैं उसके बाद के तक right area क्या है किसी भी final list objective को select करने के इसमें यह वह complete होनी चाहिए appropriate soundness और feasibility होनी चाहिए उसके बाद दो तरह के objective होते हैं एक general objective होते हैं और एक हमारे पस specific objective होते हैं जो हम हम लोग proper level generality का select करते हैं उसको direction देते हैं इसमें different terms उनको explain कर रहे होते हैं और उसमें हम लोग जो basic terminologies देखते हैं concept को understand करते हैं interpret graphs देखते हैं scientific attitude देखते हैं ठीक है यह सारे general objectives के साथ relate करते हैं चीज़े अब हम लोग specific learning outcome के अंदर कहता है इसमें जो हर general objective है उसको से specify किया कि आपको आपका objective further define ना हो जाए ठीक है यह इसके कुछ steps है I hope कि आपको आज के lecture की समझ आई होगी जिसके अंदर हम लोगों ने तीन taxonomies को discuss कि और further उनकी division को भी देखा उसके बाद last पे हम लोगों ने कुछ general specific concepts देखे I hope कि आपको समझ आई हो फिर भी कुछ question हो without any hesitation आप comments में पूसकते हैं बाकि दौओं में याद रखें अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर ना मत भूलें अल्लाहाफेज